वेलकम तो डी एपिसोड ऑफ सिंग आडर जोन यह आपको मिलेंगी टॉप फ्री न्यूज अपडेट्स ओन एलेक्ट्रिकल वहिकल डिवल्मेंट इन इंडिया और गलोबली शुरू करते हैं पहले अपडेट से जो है रिवॉल्ट इलेक्ट्रिक मोटर साइकल की तरफ से दो जो कि इसमें कहा गया है रिवॉल्ट की तरफ से के वेन यूर पैशन इस अनलेमिटेड इस वर्थ रिवॉल्ट थैंक यू रिवॉल्टर्स फोर यूर अल्टिमेट लव अनलेमिटेड लव एंड स्पॉर्ट हम वी आर स्टार्ट क्लोज बुकिंग फोर सेप्टमबर इसमबर तो दोस्तों बिलकुल काफी अच्छा रिस्पॉंस रहा है निशली काफी लोगों इस बाइक को पसंद किया है जिससाब से इसके फीचर आए हैं इसको प्लान डिकाल गया हो जो वर्जन सामने रखे गए हैं इससाब से अवराल सभी ठीक रहा था है टोटल जो प्रड़क्ट आज तक इंडिन मार्किट में उतरें किसी को इतना अच्छा रिस्पॉंस मिला हो अभी तक बात करें जो माने सर्मिन का प्लांट है वहां पे करन्ट कपैस्टी एक लाख बीज जार यूनिट्स की है एन्नुली जिसको की बिलकुल मुझे पुरी मीदा कि नहीं करेंगी हो सकता अगर वहां पॉसिबल ना हो तो एक न्या जगा न्या प्लांट कंपनी लगा सकते मुझे इस वार की पूरी मीद है जब भी ऐसा कुछ न्या अप्डेट आएगा आपके साथ शेयर करूंगा सबसे पहले यहाँ तीसरा और लास्ट अप्डेट है एंटी पीसी की तरफ से एंटी पीसी ने हाल में यह कमिशन किया है फर्स्ट एलेक्ट्रिकल वहिकल चारजिंग स्टेशन विद जॉइंट वेंचर विद इंडिन ओयल कॉर्परेशन का पेट्रॉल पंप है ग्रेटर नौइडा यूपी में बिल्कुल वहाँ पर इसको सेट अप किया जा चुका है अगर बात करें तो आई यूसी की तो आई यूसी हमड़ी के साथ मिलकर भी अपने पेट्रॉल पंप्स पर जो चार्जिंग इंफ्रा उसको डिवैलप कर रहा है यहाँ जो आई यूसी के साथ सेटअप किया है उसमें चार चार्जिंग पॉइंट दिये जाएंगे जिसमें से दो रहेंगे भारत बारत बारत प्राइब किये जाएंगे वहाँ पर उनके सर्विस सेशन पर इसके लाब एक और लास्ट वीक बड़ा अपडेट आया था NTPC का कि बहुत बड़ी 20,000 क्रोड की इंवेस्टमेंट की जा रही है 5000 मेगावाट का अल्टरा मेगा सोलर पावर प्लांट सेट अप किया जाएगा भुझ जो कि गुजरात में है दोस्तों थम्स अप है NTPC के लिए जो कि अपने पॉर्टफोलियो को चेंज कर रहा है जा उसका पेट्रोल फॉली जो की थर्मल बेस्ट कॉलर जो कॉल बेस्ट सर्मल प्लांट थे जिससे हम कहते के पॉलिशन होता है बहुत जादा उस पॉर्टफोलियो कनवर्ट कर रहा है अब रिनोवल अनरजी में तो अच्छी बाद है दोस्तों इसके लिए थम्स अप बनता है ने पचास इलेक्ट्रिकल बस्स को अप्रूव किया है अंडर फेम टू कदंबा ट्रांसपोर्ट कॉर्परेशन लिमिटेड गोवा बिल्कुल गोवा की ट्रांसपोर अंडर्टेकिंग है टोटल दोस्तों पचास बसों के लिए रिक्वेस्ट डाली थी गोर्वर्वर्ट एनन चाहिएं और अक्तवर तक सारा परसीजर स्टर करके नोवंबर में इन बसों को अड़किया जाएगा इनको रन किया जाएगा now में जो इनकी जो रेंच में अगर र स्टार्टिंग में जो रेंच है पर किलो मेटर बशसे की दो zasad K BILL मेटर रहेगी और इन को जो जो को स्टा आगे रहेगी चो फिनीग जो पसेंजर से हैघ्ज वदी Complete रुपे पर किलो मेटर के साब से चार्ज किया जाएगा तो उसको काफी अच्छी बात है कि जादा से जादा स्टेट्स इलेक्ट्रिकल बसीज में आगे आ रही है और स्पेशली अंडर फेम टू जो उनको स्पोर्ट मिल रही है उससे और जादा बेनिफिट हो रहा है सबड़ मिलकर स्टेट और सेंटर मिलकर ऐससब कर रहे हैं मुझे पूरी मिर आएगैं कि आने बुरे हो चार्पान सालों में टोटल अंडर पर सेंटस को स्टेप वाइस अगले चार पान सालों में इसको कनवर्ट किया जा सकता है लेक्ट्रिकल बसे में बहुत ज्यादा स्कोप ऐसे और बहुत ज़्यादा जो सियो टुक अमिशन है उस पर फरक पड़ेगा और लाखो लिटर जो डीजल है उसकी भी जो कंजप्शन है वो कम होगी जो अवराल डिपेंडन्स है इंडिया की क्रूड ओल पर वो भी कम होगी तो बिलकुल इस सेग्मेंट मैं स्पेशली मैं चाहता हूँ कि यह सेग्मेंट ऐसा है क्योंकि इसकी निशल कोस पहुछ ज़्यादा है क्रोड रुपे से कम मुझे नहीं लगता हो कि बस आती होगी एक से लेकर दो क्रोड के बीच में प्राइस रहता तो ऐसे में यह सेंटर्स या गौवर्वन्ट की तरफ से ही ज़्यादा रहेगा मुझे मीद कम ही है कि प्राइवेट सेक्टर भी इसमें आगे आएगा तो सेट्स और सेंटर मिलकर इस फेम स्कीम के थ्रू चब यह मिलकर इसमें आगे बढ़ेंगे तो मुझे पूरी मीद है कि और ज्यादा स्टेट्स और ज्यादा बसी अपने फ्लेट में एड़ की जाएगी यह था आज का सेकंड अपडेट